हेलो दोस्तों, आप सभी को मेरी तरफ से राम राम सा। आज हम आप लोगों के साथ खिंपोली की सब्जी की रेसिपी शेयर करने वाले हैं, जो खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और बहुत ही ज़्यादा गुणों से भरपूर होती है। ये एक rajsthani recipe है, आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो चलिए हम आपको इसके बारे में बताते हैं। ये एक राजस्थानी घास है जो दिखने में इस तरह का होता है। इसके बहुत तरीके से यूज किया जाता है। ये बहुत ही ज़्यादा गुणकारी होता है। इसको आयुर्वेद में भी यूज़ किया जाता है और इसको ग्रामीण क्षेत्र में दैनिक जीवन में भी इसका बहुत यूज किया जाता है। ग्रामीण क्षेत्र में जो झोंपड़े होते हैं उसके ऊपर इसी की छत डाली जाती है। ये बहुत ही ज़्यादा मजबूत होता है और इसका बहुत तरीके से यूज़ किया जाता है। इस पे छोटे-छोटे पीले रंग के फूल भी निकलते हैं और उसके बाद में इसके ऊपर फलियाँ निकलती है, जो दिखने में इस तरह की फलियाँ होती है। खिंपोली की जो फलियाँ होती है वो मार्च और अप्रैल के महीने में मार्केट में आपको आसानी से मिल जाती है और इन्हीं फलियों से बहुत ही स्वादिष्ट सब्जी बनाई जाती है। तो चलिए इसे हम बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए हमने यहाँ 300 ग्राम के लगभग खिंपोली को अच्छे से धोकर साफ करके इसको छोटे-छोटे टुकड़ों में कट कर लिया है, जो दिखने में इस तरह की होती है। आप इसे थोड़ा बारीक भी कट कर सकते हैं या फिर थोड़े मोटे साइज में भी कट कर सकते हैं। अब हम इस खिंपोली को बॉईल करेंगे। इसके लिए हम खिंपोली को कुकर के अंदर डाल देंगे। इसे बॉईल करना ज़रूरी होता है। आप इसे सीधा बिना कुकर के भी बॉईल कर सकते हैं। हमने खिंपोली कुकर के अंदर डाल दी है। अब इसके अंदर हम पानी डालेंगे, पर पानी ज़्यादा नहीं डालना है, बस ये अच्छे से डूब जाए इतना ही इसके अंदर पानी डालना है। अब हम कुकर को ऊपर से ढककर इसको बॉईल करने के लिए गैस पे चढ़ा देंगे। राजस्थान में खिंपोली को हर जगह अलग-अलग नाम से जाना जाता है। आप कहाँ से हैं और किस नाम से आप इसको जानते हैं, कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताइएगा। चार से पाँच सीटी आने तक इसको अच्छे से हमने बॉईल कर लिया है। देखो अच्छे से बॉईल हो चुकी है। अब इसके अंदर का पानी हम निकाल देंगे। हमने इसका पानी अच्छे से निकाल दिया है। अब इसे हम हल्का सा ठंडा होने देंगे और उसके बाद इस तरह से हल्के हाथ से दबाकर इसका थोड़ा सा पानी निकाल लेंगे। ज़्यादा इसे नहीं दबाना है, बस हल्के हाथ से थोड़ा-थोड़ा प्रेस करेंगे और इससे पानी निकल जाएगा। पर थोड़ा सा ठंडा होना चाहिए वरना आपके हाथ जल सकते हैं। अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को याद करके ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और पास के बेल बटन को ऑल पर प्रेस करना ना भूलें, ताकि हमारे आने वाले नई वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। देखो हमने पूरी तरह से अच्छे से इसका पानी निकाल दिया है। अब एक कढ़ाई लेंगे और इसके अंदर हम तेल डालेंगे। हमने इसके अंदर कम से कम तीन से चार बड़े चम्मच तेल डाला है। तेल आप अपनी पसंद के हिसाब से जो आपको अच्छा लगे वो डाल सकते हैं और तेल की मात्रा भी आप थोड़ी कम या ज़्यादा कर सकते हैं। तेल अच्छे से गर्म होने के बाद में इसके अंदर हम एक चम्मच जीरा डालेंगे। जीरा हमारा अच्छी तरह से चटक चुका है। गैस को हम लो टू मीडियम ही रखेंगे। अब इसके अंदर हम लहसुन डालेंगे। हमने यहाँ एक बड़ी चम्मच के लगभग लहसुन को अच्छे से कूट कर इसके अंदर डाल दिया है। आप इसका पेस्ट बनाकर भी डाल सकते हैं। अब इसे हम एक बार अच्छे से इसके अंदर मिक्स कर लेंगे। आप लहसुन की मात्रा भी अपनी टेस्ट के हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अब इसके अंदर हम दो बड़े साइज़ की हरी मिर्च डालेंगे। ये भी आप अपनी टेस्ट के हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं।
आप इसके अंदर टमाटर भी डालना चाहते हैं तो डाल सकते हैं। हमने इसके अंदर टमाटर और प्याज दोनों भी नहीं डाले हैं। अब हम हरी मिर्च को थोड़ा सा तेल के अंदर पका लेंगे। अब इसके अंदर हम एक चम्मच के लगभग हल्दी पाउडर डालेंगे और एक बार फिर से इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे थोड़ी देर के लिए फिर से हम पकने के लिए छोड़ देंगे। हमने हरी मिर्च को एक से दो मिनट अच्छे से पका लिया है। अब इसके अंदर हम खिंपोली को डाल देंगे और एक बार इसे अच्छे से हम फिर से मिक्स कर लेंगे। गैस को लो टू मीडियम ही रखना है। अगर आप हमारे चैनल की और भी बाकी रेसिपी या फिर rajsthani recipe देखना चाहते हैं तो ऊपर के आई बटन पर क्लिक करें या आप हमारे चैनल पर जाके देख सकते हैं। हमने इसे एक बार अच्छे से मिक्स कर लिया है। तेल में इसे थोड़ी देर के लिए पकने देंगे। बीच-बीच में से एक से दो बार ज़रूर चला लें। हमने इसको एक से दो बार बीच-बीच में चला लिया है और थोड़ी देर के लिए तेल के अंदर पका लिया है। अब इसके अंदर हम मसाले ऐड करेंगे। डेढ़ चम्मच के लगभग इसके अंदर हमने लाल मिर्च पाउडर डाला है। डेढ़ चम्मच के लगभग इसके अंदर हम धनिया पाउडर डालेंगे। आधा चम्मच के लगभग इसके अंदर हम नमक डालेंगे। लाल मिर्च और नमक आप अपने टेस्ट के हिसाब से थोड़ी कम या ज़्यादा कर सकते हैं। इन सभी को अब अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अगर आपका कोई भी सवाल है कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, हम उसका रिप्लाई ज़रूर देंगे। अगली रेसिपी आप कौन सी चाहते हैं कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताइएगा। इस सब्जी को थोड़े अलग-अलग तरीके से भी बनाया जाता है। अगर आप इसके अंदर दही डाल के बनाना चाहते हैं तो इसी टाइम इसके अंदर दही को अच्छे से फेंट कर डाल दीजिए और इसे लगातार चलाते रहे। अब इसके अंदर हम थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे। अगर आपको ज़्यादा झोलदार सब्जी पसंद है तो आप इसके अंदर थोड़ा पानी ज़्यादा मात्रा में डालें। हम इसको थोड़ा सा सूखे टाइप में थोड़ी सी गीली बनाएंगे, तो हमने थोड़ा सा ही इसके अंदर पानी ऐड किया है। अब इसे हम एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे हम तब तक पकने देंगे जब तक ये ऑयल को अच्छे से छोड़ ना दे। गैस को लो टू मीडियम ही रखना है। हमने इसके अंदर थोड़ा सा ऑयल ज़्यादा ही डाला है, पर आप इसके अंदर कम तेल में भी इसे बना सकते हैं, तब भी ये उतनी ही टेस्टी बनेगी। अगर आप लंबे टाइम तक इसे स्टोर करके रखना चाहते हैं तो पानी का यूज़ ना करें। अब इसके अंदर हम अमचूर पाउडर डालेंगे। हमने एक चम्मच के लगभग अमचूर पाउडर का यूज़ किया है। इससे हल्का सा खट्टापन आ जाएगा और ये बहुत ही टेस्टी लगेगी। अगर आप दही का यूज़ कर रहे हैं तो इसके अंदर अमचूर पाउडर ना डालें। अब इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और ये अच्छे से बनकर तैयार हो चुकी है। लो जी, हमारी राजस्थानी खिंपोली की सब्जी बनकर तैयार हो चुकी है, जो खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। अगर आपको मौका मिले तो आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। कैसी लगी कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताइएगा। तो चलिए हम फिर मिलते हैं नई रेसिपी के साथ अगली बार। तब तक के लिए आप सभी को मेरी तरफ से राम राम सा।